कि दोस्तों के लेक्षे नमर फोर्म में आप लोगा स्वागा तो एक बार एक रीकैप ले लेते हैं कि हमने कौन-कौन से टॉपिक कवर कर लिया है तो उसको मैंने लिग दिया है परेसी आप मैं बता देता हूं तनकलो स्वाट ठेटागी अफ तो आपकर खाएंग गएंशन के औरुजन सवाट व्यल्वाटी देख है उद नहीं होता है में स्रेस किसी बॉड़ी में होता है कब कि ऊसमें बॉस्त होता है कब नहीं होता है तो हम ने देखा था लाकि बैलेंस पोस्ट के वैसे हमारे पास किसी बॉड़ी में स्ट्रेस जनरेट होता है और उसमें ट्रांसलेशन मोसर होता है फिर हमने देखा था कि stress और strength के बीचे में क्या difference है दोनों ही भूत ही को रिलेटिड वर्ट जो एक साथ ही यूज होते रहते हैं तो हमने देखा था कि उनके बीचे में डिफ्रेंस का है stress और strength के बीच है फिर हमने देखा था classification of stress उसमें हमने सबसे फ़रे पढ़ा था classification of normal stress कि normal stress क्या होता है यह स्क्राइब क्लासिफाइब कि यह स्टेस फिर बात भी पढ़ा थे कि stress representation जो रिप्रेजेंट करते हैं तो किसी भी stress को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वह हमने देखा था फिर हमने यह समझा थे कि stress एक टेंसर कॉन्टिटी क्या होता है वह मैंने पहले बता रखेंगा बता रहूंग फिर हमने पढ़ा था elongation of beam due to axial loading किसी भी beam में अगर axial loading हो रही है तो उसके कारण जो deformations है वह हमने calculate करने सिखा था सबसे पहले हमने सिखा था prismatic निन जिसका area of cross section पूरे length में सेम है उसमें भी दो केस थे जब external load लग रहा था तो कितने longation है और उसी prismatic beam में अगर उसका selवेट की वैसे कितने elongation होता है वह हमने देखा था फिर हमने देखा था conical beam में selवेट की वैसे कितने elongation होता है फिर हमने tapered beam में भी हमने दो केस लिए थे पहला वाला केस जिसमें area of cross section circular था और दूसरे वाला केस जिसमें rectangular cross section था तो यह elongation of beam में हमने यह फिर हमने देखा था कि क्या difference है ductility और brittalness में फिर हमने पढ़ा था कि exit loading के करण बीम के अंदर से जो भी energy store होती है वह कितने टाइप के होते हैं क्या वह स्की energy होती है toughness और resilience उसके अंधर ही के फिर हमने फिर हमने कुछ numerical सॉल्ट कर रहते हैं तो लाज यह लेक्षर नमबर फोर है इससे पहले जिदने भी 321 में इन topics को में cover कर लिया है इन में से कोई भी टॉपिक अगर आपको छूट रहा है तो आप लेक्षर नमबर 123 में से देख सकते हैं लेक्षर नमबर वन यह टॉपिक को कवर करता है तो यहां से लेके यहां तक लक्षर नमबर 2 में यह लेक्षर L1 लेक्षर टू लेक्षर थी में यहां तक लक्षर थी के दो पाइट है एक धिये एल त्रीग वल और यह एल त्रीटू टूफनेस एंग उसमें एक उसमें लेक्षे नुमेरिकस नाम से नुमेरिकस और स्ट्राइब तो यह हमने टॉपिक कर लिए आज का लेक्षा निम्बर फॉर पर आगे कंटिन्यू करते हैं और आज की फर्स्ट टॉपिक है वो है मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन और स्ट्रेस्ट मैट्रिक्स जैसे कि आपको सुना होगा मैट्रिक्स के बाद किसी वी कॉंटिटीज को अगैर हम मैं घृ kale वही उसके मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन नुप कि में हाँ रिप्रेजंट थी तो सबसे पहले एक चीज नवाशंता है कि कोई भी प्लेन है मनदब कोई भी जैसे माल लीजे कोई भी एक सेक्षन है यह माल लीजे कोई बीम है इस पर माल लीजे की ट्रांसवर्स लोडिंग लग रही है तो इसके वेसे यह बेंड करेगा अब मैंने आपको बता है था कि ला बेन्डिंग एक इसमें नॉर्मल स्चेस्पी मिनेरेट होता है और कि शी और है मतार दोनवें एक साथ होता है और नॉर्मल स्टेस्पी तंप्रेशन और टेंशन वह भी दोनो एक सथ subject हूती है जैसी इस वाले case में normal stress css मन्हदा हर तरीक के stress इंक्लूड होगया दो तरीक के stress पढ़े थे हमने normal stress और css अगर मैं direct loading करता है इसल लोडिंग करता तो इसमें सिर्फ normal stress रहा तो मैंने वह वाले case जिसमें दोनों ही एक साथ आगे normal stress और css तो bending ऐसा case है जिसमें normal stress, तो यह तो वह टाइप्स जो जन्रेट हो रहा है बेंटिंग के कारण पर हमने एक ती और समझाता कि जो स्ट्रेस होता है वह किसी पॉइंट पर अप्लाई होता है है थे पोइंट की में आपको बताया था कि से से कॉइंट पर कैसे अप्लाई होता है हम प्रेशर तेंग ए्रिया पर लगाते हैं तो मैं क्यों कहरा हूं कि स्रेस्ट प्सक्रीं के चांज होते हैं हमने तब यह देखा था कि लिमिट दी-ए टंडिंग टु जीरो डी-ए टियरो पती है गजुन होती है कि वह लिमिट-डी एंडिंटीग 0 होती है यह जो डी है वे 수ads落 यह और वोवी टंडिंग टु जीरो है इसका मतलब जो एरिया है वो ट्रेंड होके एक पॉइंट को भी बुजन करता है वो इस लिमिट का मतलब क्या है कि जो स्ट्रेस है वो किसे पॉइंट पर अप्लाई हो रहा है अगर आपको थोड़ी कंफ्यूजन है तो उसको यह वह देख लीजिए तो चले कंटिनियो करते ह हुए चाहे वह नौर्मल श्यसो क्यास है ठीक है वह साऩी क्या पर अप्लाई हो रहे हैं किसी खवश्यक्यJust मने एक शावभी इसके वियसे बेंड़िंग हुआं कि स्ट्रेस थो कि मैशानो कि कंसील कर रहा था है यह सका मुदीज जबाद स्टिक्शैन तो इसमें कितने इसके बहुत सारे पॉइंट्स है उपर नीजे इधर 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 इंफानेट पॉइंट्स है और हमने यह देखा पिता है कि जो जैसे बेंडिंग स्ट्रेस में नॉर्म स्ट्रेस ऊपर मैक्सिमम होता है मिड़ पर जहां न्यूट्र अलेक्सिस जिसे कहते हैं वहापर इस श्रेस का वरियेशन भी है पूरे सेट्व तो माल डीजी एंट को एंडियों कहनेट इंफमिन से मैंने मैंने किसे पॉइंट पोजुड को माल डीजिए इस पॉइंट को सब्सक्रार करते हैं तो इस वाले पॉइंट पर कितने तक यह नायुंट नॉर्म स्ट्रेस हो रह है इस पॉइंट में कितने टाइप के स्ट्रेश हो रहे हैं नॉर्मस चैस और स्ट्रेश तो अगर मैं इस सक्षिन को यहां ड्रॉ करूं जो मैं यह इसी में थोड़ा रप कर देता हूंगे इसके अब जब्द में हैं यह फेंडिंग भी एरेस कर देता हूं अब ध्यान से देखते रहे हैं वाली जी यह वह प्लेन था ठीक है इसमें जो नॉर्मस ट्रेस्ट होगा वह कुछ ऐसा इसके परपेंडिकुलर होगा यह एंगल 90 डिग्री यह नॉर्मस ट्रेस्ट तो एक तो नॉर्मस ट्रेस्ट जिए लिखा है चीए जो यह लिखा है अब इस डारेक्शन जो जो एक हम ट्रेक्शन हो किके वह मतलब किसी भी एक प्लेन और कितने स्ट्रेस्ट सकते हीं एक नॉर्मस ट्रेस बेंग ऑर दो किएस सबस्टों आ गार्मस ट्रंट परी संश्ट अटीन तो शिर्सूर के टोटल एक sleep टीन हो गए एक नॉर्मल और दो शिर कर अब इस पॉंट को फिसाग्ध पिर से यह जो पॉइंट्स था इस इस पॉइंट से पास होने वाले कितने प्लेंध से है इस ही पॉइट को नहीं हिंद होता है इस प्लेइन से पास होने वाले इन फञेंद हो सकते हैं इसके क्रोब स्ट्प्रेंख्ज में किद्ने पॉइंट से इसी ही इस इस पोइंट में किद्ने पर्णव उसकता है अब मुझे इन में से कौन सा प्लेंड चूज करना है मनलब मैं जो डिजाइन करूँ किसी में माटीरियल को उसमें से मैं कौन से डिरेक्शन को चूज करूँ वह डायक्शन चूज करो जिसमें मैक्सिमां लूडिंग लग रही है अगर आपको याद हो मैं थोड़ा सा पीछे का बताता मैंने फर्स लेक्शन में कुछ ऐसे एक्जांपल दिया होगा कि यह माली जे लग रहा है तो यहां 0 यह 100 तो अगर इस मटीरियल को मुझे डिजाइन करना है जो 100 kg ले सकता है तो मैं इस मटीरियल को यहाँ पर जो स्टेस जनलेट होगा उसकी कारण नहीं तो डिजाइन तो कौन से सक्षिन चूज करना पढ़े गाए यह वाला एंट लोट सबसे मैक्सिमम लग रहा है और इस प्लेंट को भी अगर मैं ड्रॉ करों जो यह वाला प्लेंट था उसमें मैं बताया इसमें इंफाइनेट पॉइंट है ठीक है अब इस इंफाइनेट पॉइंट में कि अभी इए इसमें प्लेंट पे यहां तक तो इज sarà था ये तभी वडयेशन देख लिया पि कि एक पौइंट पर अइक का सकता हैसे मैक्सिमॉं कुछ तो इसमें क्या करते इस में से हम किसी भी ऑफे को चूश कर लेते हैं धीक है यह जब फodra रहा हुद है गोई को सबस्टेटीर है नहीं कि वहां पर जो कि चिक्टर क्यों укrood बेस्ट है कि इन्हें कैसे केल्कुलेट करेंगे ठीक है तो अभी बस अज़ाफ आइडे ले जाता है तो किसी भी पॉइंट प्लेंग पास हो रहे हैं इन सारे प्लेंग तो मुझे हर प्लेंग में स्ट्रस की वैलू करने पड़ेगी और उसमें से जो मैक्सिमम होगा उसकी ल तो इन्फानेट प्लेंग में से आपने कि प्लेंग चूज करें तीन और वो कैसे होने चीए एक दूसरे के परपेंडिक्र होने चीए अब हमारे पास प्लेंग कितने हैं और एक प्लेयन में क्टिने श्रेस लग रहे हैं वह भी थीन यह बताई था एक प्लेयन में कितने सप्डिक हैं दो शिर कि हमारे पास कितने श्रेस को नंबर और इखके हम कि 3 नॉर्मल होंगे ऐख चे यिर यूंग क्यों कि टीन प्लेंग पर एक ही नॉर्मन लहाथ खोला है तो इसेती प्लेंग अथनुती नॉर्मल हो गया एक प्लेंग य। इसमीष और दिसेग canal और इस प्लेंग हो दो दोवित दोral का ससु है । bigger क्लियर है थोड़ा भी सुनने में अजीब से लग रहा हो अजीब से लग रहा होगा क्यों पहली बार सुन रहे हैं से क्या हो रहा है अब उतना मीनिंग नहीं समझ मारा होगा मुझे भी पता है लेकिन जब हम इसा आगे करेंगे प्रिंसिबर स्ट्रेशन पढ़ेंगे वहाप अब उस पॉइंट में में मैक सिण इंपानेट प्लेंशे इन सारे में मंज़ेंगे इसको निकालने कले हम क्या करते हैं किसी भी न्युक्त चूप केरते हैं वह स्भेट मिला हो इसी नो को रिप्रिजेंट करते हैं मैंट्रिक्स कर वह है यह इसी 9 खरका है कि कैसे करेंट Administration यह वाला हो गया एक प्लेन यह जो आपकी तरफ है और एक यह वाला प्लेन हो गया ठीक है तो हर प्लेन पे तीन तीन सेसिस लग रहा हूंगा उनकी नेमिंग कर लेते हैं आप इतना नोट डाउन कर लीजिए फिर मोधर एरेज कर देता हूं ठीक है अब ध्यान से देखें अब ध्यान से देखें पहले तो इस वाले प्रेंग पर नॉर्मल स्ट्रेस इसका नाम बता सकते हैं यह मैंने कार्टिशन ड्रॉग कर दिया है एक्स यजड कोडिनेट जोग रहें तो इसका नाम हो दियागा ताव एक्स एक्स ठीक ऐसे इस डारेक्शन में जो इस इस डारेक्शन में अभर चगारा है तौ इद अभर नाम कर सकते हैं मैंने पहले बाता है और तीसरा यह प्यांक आ चाहेंब चलो एक सब्में एक नार्मल गोग कर दो sweating से अशना उन्यक्रण ऐसे ही यहां पर अगर हम देखें जल्दी से तो ताव वाई वाई यह क्या हो जाएगा है ताव वाई एक्स है ऐसे यह टाव वाई जैड है ठीक है ऐसी करके हर प्रेंट पर लिख लेंगे ठीक है मैं सारी नहीं लिख रहा वर्ना समझने में थोड़ी दिक्कत होगी तो आप इसी को रिप्रेजेंट करते हैं कैसे करते हैं मैं डारेक्ट वह लिख जाता हूं यह मैं लख कर दो η 자 दो आओ जो RJ to exit तो यह रिप्रेजंट हो गया इसी को कहते हैं की में रिप्रेंटेशन और स्रेस टेंसर में रहीं में और यह तरीक कि हर प्लेन पर तीन इसे टोटल 9 हो गए और यह जो डाइगनल है डाइगनल एलिमेस टाव एकस टाव आई वाई वाई टाव जेट इन सारी डाइगनल में आई और जे की वैलू सेम थी तो मैंने बताया था यह किसको रिप्ज़न करते हैं नॉर्मल स्ट्रेस को जो हमने बताया तो यह सारे तो है जो में ने चैसे होते हैं यह इकोल होता है अभी तो बस मैं बता देता हूं जो नेक्स आपिक हम पढ़ेंगे वो उसमें यह देखेंगे मतलब टाव zx इकोस्ट टाव xy एसी टाव yx इकोस्ट टाव xy ठीक है तो जो stress tensor matrix होगता है वो बस यह matrix representation of stresses होता है और कौन से stresses को represent करते हैं यह 3 इस वाले पॉइंट को समझते हैं अगले हेडिक में कि यह जो stress है यह इकोल कैसे हैं ठीक है जैसे देखिए मैंने यहां पर माक करा है ताव yx और टाव xy कौन सा है यहां पर शोग देता हूं ताव yx यह वाला और टाव xy यह वाला जो इस डारेक्शन रग रहे हैं और जो इस डारेक्शन रगए यह दोनों इकोल होता है इसे कहते हैं कॉम्कलिमेंटरी अगर अगले टॉपिक में देखें तो अभी जो हमने देखा था कि मैंट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन में जो इकोल होता है वह मैंने बता आया था अब उसे हम पूफ करके देखें यह जो से यह दूनों इकोल होता है मैंने बता थैने तो यह भी मैक्रिक्स बनाया था जो मैंने इसमें यह वाला और यह वाला सेम बताया था तो कैसे सेम है वह रएकटर करें संब्सक्राइद में तो मैंने वो bigger फिर से बना दिया थे टीक है एक सिर्सटेस से अजत रिप्झन कर तो ये रिण्टा एक्स ये डेल्टा Z देल्टा वर इस अठयरती में इस अचैतल को आजरयली टऑ इक्ष्प गुषे घुमा के अगर उस डारेक्शन में बना ले तो वह भी उकल हो तो यह देख लेते हैं कैसी कुल है तो सबसे पहले जो यह शीर स्ट्रेस लग रहा है इस प्लेंट पर कितना फोर्स लग रहा है वह निकाल ले अगर तो अगर मैं एक फवन निकालू कि यह जो प्लेंट इसमें जो यह वालेainen आटीज लग रहा है वह कुछ एसा लगरयो तो रिक एम ऑटरइट म हैं देल्टाय देल्म ऑई यह तो एरिया है इस वाले प्लेंट का toda आ मिंता चलो के डेलिया कितना है डेल्टाज एंसी के बराबर तो इसको में रिप्रेजट करता हूं कि इसका प्लेनर डाइग्रम बना लिए इस डारेक्शन में मतलब यह जो प्लेन था 3D में था इस प्लेन को में एक लाइन से रिप्जेंट कि रहा है यहां पर कितना फोर्स लग रहा था एस डारेक्शन में ऐसी यह एफ और इस डारेक्शन में एफ यह 3D और यह 2D लेनर डाइग्रम में माल लेते हैं यह जो पॉइंट है वह है तो मैंने यह प्लेनर डाइग्रम ड्रॉ कर दिया अब इस पॉइंट ओके अबाउट हम इन सारे फोर्स का मुमेंट लेते हैं कि कोई भी बॉडी वह एक इकलिब्रियम में रहना चाहिए स्टेशनल रहना चाहिए ठीक है वर्ना तो बॉडी क्या ट्रांसलेट करना लग जाएगा अगर वह एक्शनली इकलिब्रियम में नहीं है अगर मालो होरिज़न्टल फोर्स सारे बैलेंस नहीं इसे 20 लग रहा है यांसे 10 लग तो जीदर ज इस जा ठाहिए अब जीद करना है और स्मयब्रियम होग्ड अब योग आइप इस पॉईंट के आपायो इस प्लध इस पॉइंचल अबहुर्ण मेंने निकाल सकते हैं अच्छा मैं इनको रिप्रेसंट करता हूं कि इस दो क्राइं की बीच में दिस्सन्स कितना था था यह मुमेट लिखते हैं जो टूटल मुमेंट है बाउट ऊग किदा होने चाहिए जीरोस उने चाहिक ना चाहिए रिए कंद्धिर्यून कि दो अ 사ोसिए कोई दो अ मुमेंट नहीं होगो इन तरक पर फर्पेंटीकुलर डिस्रेंट ए तो मुमेंट ऐगा वह कितना हो जाएगा f1 delta x f1 delta x यह anti clocks था एंटी क्लोक को मालने थे positive और clockwise को मालने थे negative तो negative f2 delta y यह clockwise था ठीक यह जो f1 था इसी direction ऐसी थी displacement इतना delta x था यह कुछ ऐसा रोटेट करेंगा body को और ऐसी f2 कुछ ऐसा नीचे की तरफ माइनस और यह कितना होना चाहिए जीरो होना चाहिए एम के एलूप जीरो होनी चाहिए तो जब इसको मैं 0 की equal करूँगा f1 delta x minus f2 delta y तो यहां से ही आ जाएगा कि f1 delta x equals to f2 delta y ठीक है f1 और f2 की value substitute करता है f1 की value ताव xy delta y delta z यहां substitute करता है f1 delta x तो f1 की value क्या है ताव xy delta y delta z यह होगी f1 की value into delta x पहले सी था ठीक है equals to f2 f2 की value क्या है यह सब्सिट्यूट करते हैं ताव yx delta x delta z यह फ्टू क्यों होगी into delta y को अब देखेंगे कि यह वाला जो पाट है delta y delta z delta x ऐसे यहां पर भी है देल्टा y delta z delta x यह पूरा पार्ट cancel out हो जाएगा तो बचेगा क्या टाव xy इकोस तो टाव y ठीक है तो यहां से हमें क्या होता लागा जो कॉंप्लिमेंटरी शीर से होंगे तो मतलब अगर इस प्लेन पर इस डारेक्शन में शीर से लग रहा है तो यह बाडि पर इस डारेक्शन में तो आटोमेंटिकली इस वाले फ्लेंट पर जो बॉड़ी पर इस डारेक्शन में लगए वो उस डारेक्शन में ने यह कुछ रहो और फिक है मुवमेंट को हमने बैलेंस कर रहे हैं चलिए एक पॉइंट और देख लेते हैं आप इसे नोट डाउन कर लिए जिए माली जी कोई बॉडी में जो शीर से से लग रहे हैं वो कुछ इस तरह से है अच्छा है माली जीए तो यह बॉडी में अगर इस डिरेक्शन में लग रहे हैं तो इस प्लेन पर इस डिरेक्शन में ऐसे अगर यह नीचे तो यह इस डिरेक्शन में तो तो यह वाला सही है दूसरा क्या से लेते हैं माली जे बॉडी कुछ इस तरह से दे रखिया है इसमें स्ट्रेस ऐसे लग रहा है यह वाला गलत वज़ाए लगा क्यों देखें यहां पर जो इस डारेकशन में लोड था उसको बैलेंस करने की लिए इस तरफ ने याइशा पैडर यह इस तरफ हे तो यह इपस्द में तरह है और यह उस तेराफ है ऊपर की तरफ है तो यह नीचे की तरह को सब्स्क्राइब आगर इसमैं देखे तो इसको बैलेंस करने के लिए है यह इस दिर्शन में लग रहा है तो यह इसे अफ़ार्ट तो यह डांवर्ड लेकिन इस वाले केस में नो रोटेशन है नो रोटेशन कोई रोटेशन नहीं हुरी है क्योंकि जो फोसिस तरी चीस लग रहे हैं कि यह इदर मोमेट दे रहे तो यह इदर मोमेंड लेकिन रोटेशन लोटेशन इसमानल बॉडी एक्लिब्रियूम में नहीं है अब देखें यह पुरा बोडी कैसे घुमने की विश्शिक करता है तो ये बोड़ि एक्लिव्रियम में नहीं इसका मंदब कोई भी बोड़ी से ऐने सब्सक्राहिए कि अजरुकि बीकिर्ड शुट वोग पर लेकिन इसमें तीसरा जो होना नहीं होना तो जब भी स्ट्रेश टेरेरेत होंगे वो कुछ इस तरीके से हुँए कि उसमें समेशन एक्स समेशनलाइं और मॉ्मेंट सारी जिरो होगा तो जो स्ट्रेसज्ज्ज होंगे वह कुछ इस तरीके भी बॉड़ी यह किसी भी स्टर्क्षिरेंश करते हैं तो उसमें गुश्सेंशन लेते हैं जिसे कोई भी हम जब अनलीशिस करते हैं किसी चीज होते हैं ऐसे 100 में कूछ और एंजबसें से तो उन्हीं एंजलिवान से हैं तो पहला जो आजम्शन हैं वो है कि लूड है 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 मतेरियल अर है हो मोजीनियस एंड फाइसो अपर अल्माटीरियो अर होमोजीनियस और इसलोपिक तो यह जो एजुंशन इंड बहुत ही फेमस अलम्शन यह सिर्वा आप सोम सुझेक्ट पी नहीं आश्सेशी हो स्वायल हो हर टाइब की स्टील में हो तो इन सारी सारी सब्जेक्स में आप यह अदम से बहुत ही डिपिटिटीव लिए यूज करते रहेंगे कोई पी अनेलिसिस करने से मेली कि मटीरियल होमोजीनियस है आइसोटॉपिक है तो यह हम यूज तो कर लेते हैं लेकिन इसका फिजिकल सिग्निफिकस हमें समझी भी न तो होमोजीनियस और आइसोटॉपिक मेटिरी की डेफिनिशन तो मिल जेगी आपको हम तोड़े सब ग्राफिक हाई रहें कि यह होता है क्या है कि हमें और अच्छी तरह समीनिया है कि यह मैंने तीन बटीरियल ले लिए तीन बॉड़ी एजिम कर लिए तो सबसे पहला वाला है होमोजीनियस दूसरा वाला आइसोटॉपिक और यह दोनों होमोजीनियस अच्छी आपने सुना होगा इसोटॉपिक मटेरियल एन इस टॉपिक मटेरियल तो पता तो होगा मेरे जाप से लेकिन जो हम जो होमो जीनियुश सब्सेटीं हटा है तो मटेरियल की कोई भी मटेरियल हो उसी पॉपटी होते है जैसके माली जॅनी में इसकी सब्साइटी होगी यंग मोड़ुरूरस हो गया है जोबी प्रापरटी है तो उस प्रापर्टी तरहा है तो न सबस्क्राइब की अलग कि इस ओर फड़ेंट की नियुक्ष एगर मैं होरिजोंटल ही दिख्वाइब ए जो इस वाले पॉइंट में भी जो ये वाली डिरेक्शन है जो प्रॉपर्टी वह सेम हो जीसे मानिफिक एगर एक सिंग कारओ यहां पर गिवन है तो इस डिरेक्शन में भी ईवन ही होगा अच्छा की यह हैं प्रॉपर्टी एग तो इस वाले पॉइंट पे अगर मैं उतने ही एंगल पर देखूं उसी थीटे एंगल यहां पर भी खेंगे यह ही मिलेगा मिलेगा कि मैसे hommes के वाटिएशन क्या है कि particular direction में हर श्явयट मैं य सारे पॉइंट में एक भी डारेक्टन साय इसवे इस और मिलें होनी पैसे कहते हैं हुम कहते हैं बटेरियल दूसरा है आइसो टॉफिक मटेरियल तो यह पर भी दो चिरेक्ट करता है अगी पॉइंट है और यह पॉइंट है कि कि कोई सवी प्ट हो एक पॉइंट पे जित्ने भी डायरेक्ट्ट्टेन से हैं इंफाइन डिर्टेशंस थोयं इएपॉइंट से उण सब पे जो प्रोपर्टी सो हुगी वो सेम अगर यह एवण है तो हर डारेक्शन में एक पॏइंट एक क्लश्चन से ऑलो है प्रापरटी वो सेम होगी यहांपर एगर मैं दूसरा प्वाइंतर तो इसमें जितने भी डाक्षन होनगी उसमें जो प्रापटी होगी वो सेम होगी ओगर इस पॉइंट परधें ऑगर और यह तो है अच्छा मैं इसे अनक्त कर से डॉक कर जता हूं तो इसली अब इसे विजिवल होगा आपको ये अगर इटू है ठीक है देखिए आइसोटोपिक मटीरियल में में किसी भी पॉइंट में जितने भी डारेक्शन से उसमें प्रॉप्रिटिज और इसे गम्पर करें इसमें क्या था एक पॉइंट पे अलग अलग हो सकती थी पर यहां पर यह फॉसिवल नहीं है हो सकता पर पर हम तरो इस by हो सकता है दिसक्समें प्र highlighter है तो तो तीसरा material हो सब्सक्राइब और हम औरों कर दे तो ये वनेकार लिए तरह देंगे दिखेगे लिए मैं है। तो जो तीसरा material homogeneous एन isotropic है अगर इसमें वेरीएशन क्या था डारेशन में प्रोपटी से इसमें वेरीशन क्या था पॉइंट में अलग हला को करें तो इन दोनों को एक हम क्लप कर दे तो कुछ मटेरील यहां डारेशन कुछ भी हो अब लिए वह तो देखिए हो दिनी इसका तो यह ले लिया कि हर अच्छा यह थोड़ा सा ऐसा बना रहा हर इंडिवीजन वर पर्टिकुलर डियक्शन में तो सेम है है ही है होग मोजीडिया और आइसे मतीरियल को हम सों में यूज करते हैं जिसमें हर बोल रहा हूं और आप इस डाइग्राम को आराम से बैठके कंपेर कीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा जाएगा यह तो असे नंबर फर्स कि पहले जो तरफ चलता है तो जो नेक्स्ट अजम्शन है वह यह है कि इफेक्ट आफ ट्रू सेस एंड ट्रू से इस नेगलेक्टेड इसका मदब कहा है स्ट्रेस और स्टेन तुम्हें समझा था लिए ट्रू ट्रू सेस कहा है और तू सेंट यह देखते हैं देखिए माल दीजी एक वी मटीरियल है ठीक है इसमें कुछ लोड लगा है पी इनिशल इसका लेंट इनिशल लेंग था एल और जो एरिया फ्रॉस सेक्शन था वह यह था ठीक है यह कपके बात है टाइम टी कोस्टू जिरू अब कुछ दिर बात क्या होगा है इस बॉड़ी में कुछ इलोंगेशन साही है यह बॉड़ी कुछ इस तरह इलोंगेट हूँ तो यह लेंथ यहां दख तो अल्फा और जो चेंज हो वो डेल्टा इल इस लोड़ की विजिस में लॉंगेशन और डेल्टा इल चेंज हुआ यह कब था कुछ दिर बात था टाइम टी कोस्टू टी अब हो कहा रहा है कि माल लीजे आप यह बहुत प्रैक्टिकल और कॉंसेप्शियों है इसली समझ भी सकते हैं तो होगा क्या लोड लगाने के वज़से इस एक्सिस में इसका इलोंगेशन होगा पर लेकिन यह जो एक्सिस है इसका प्रॉस सेक्शन ता है इसमें क्या होगा अगर मैं से खीच रहा हूं तो प्रॉस सेट्शन इंक्रीज करेगा इसका डिक्रीज करेगा तो अब जो एरिया है वह यह जो एडैस है और यह जो एडैस है वह लेस देन ओरिजिनल ए से कम है ठीक है यह वह प्रेक्टिकली समझ सकते हैं पर लेकिन अगर मैं स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करूं सिग्मा उसकों पी वाई ए ही कहते हैं कि कहने का मदब यह है कि जो यह है वह ओरिजिनल एरिया औफ प्रॉस सेक्शनल ही यूज करते है और इजिनल कैना उससे ज्यादा अच्छा वर्ड होगा इनीशल है इनीशल एरिया और पर एक्टॉरी स्ट्रेस जनेरेट कितना हो रहा था वह जाता पी पाइड़ ठीक है क्योंकि अब जो एरिया हो रिडियूस होके क्तना हो गया है एट हो गया है पर हम लिखते कितना है पी बाई ओरिजिनल जो पहले इनीशल एरिया था उससी से हम श्रेस निकाल करें पर जो एक्टॉल एरिया जो हो जाता है वो कितना हो जाता है जो एसे कम होता है तो यह जो stress में variation देख रहे हैं कि यह वाला stress और यह वाला stress दोनों ही unequal है दोनों equal तो नहीं होगा और इसमें से भी कौन सा बढ़ा होगा अच्छा यह sigma है को कहते हैं इस सिग्मा को कहते हैं इस सिग्मा को कहते हैं इंजिनेरिंग stress तो सिग्म्म्म्म इंजीनेरिंग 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 स्टी और इसे कहते हैं true stress कि यूद जो एलिया हमने एडेश्य उसका रही है बात में एक्च्छोली इतना ही था इसलिए हम true कहाते है और तो इन दोनों से हम इज़री यह देख सकते हैं कि जो सिग्मा ट्रू है उसकी वैल्यू सिग्मा इंजिनेरिंग से ज्यादा यह आप याद रखे हो यह कभी-कभी यह पूछ लेता हूं कि यह ज्यादा क्यों है वह ऊपर तो लोसे में लेकिन तो वेरियेशन था उसको में राल लिया तो तो गरबढ हो जाएगी जो हम कैलकुलेशन करेंगे तो हम देखते हैं कि कितने वरीएशन को हमने निगलेट कर दिया देखे अगर मैं कि नाइटीन पॉइंट नाइन नाइन पो ट्वएंटी दिग दूं तो क्या बहुत बड़ा मैंने मतलब जो क्या बहुत जादा डिफेंस आजाए तो उसमें हम उसको कंप्रमाइज कर लेंगे तो अब देखते हैं कि यह वरीएशन एक्ष़ली कि इतना होता है तो मैं इसको रफ कर देता हूं इस वाले पॉर्शन का अब इसे लिख लीजिए सिग्मा इंजिनेरिंग पी यह होता है सिग्मा टू पीवाई एडेश होता है बाद में जो एरिया बना है इलोंगेट होने के बाद तो अगर हम स्ट्रेस्टें कर भी देखें तो जो हम पढ़ते हैं वह कौन सा है और जो एक्शली होता है वह कौन सा है यह इस जार्ण में श्रेस और इस दारेक्शन में सिंग आ कि मैं स्ट्रेश्टी यह जो सेस्टिन कब में ड्रॉ कराई है एंजिनेरिंग अब मैं ट्रू वार ड्रॉब करों देखिए दो मिनिट इसको थोड़ा और यहां पर थोड़ा साइब उपर जाएगा एंजिनेरिंग वार ड्रॉब करें तो यहां तक सेम रहता है तो गरम इंजिनेरिंग वाला कर ड्रॉब करें वह यह है और जो ट्रू करवाएगा वह उपर बना है तो हम यह देख सकते हैं कि जो सिग्मा ट्रू आ रहा है वह ज्यादा है पर्टिक्र स्टेंग में सिग्मा इंजिनेरिंग वह यहां से हमने देख लिए पर एचीज देखिए यह जो है कि कि यहां पर सोअ में यहां पर जो वेरियेशन है सिग्मा ट्रू वह सिग्मा इंजिनेरिंग जो कर्व में वेरियेशन है वह लगवग जीलो है कि सूंव की केस में में सिंग्मा इंजिनिर्इरिंग और सिग्मा दुनों ही निसhail है तो अगर आप से क्वोई पूश कि सिग्मा टू दूर सिग्मा इंजिनिरिंग सेम की डिसमें अलग यह सेम हैं तो Jed fe तो हमारे लिए यह दोलों सेम है पर लेकिन अगर प्लास्टिक रिजन में तो वहाँ पर यह जो स्ट्रेसिस की वेरियेशन हमें देखने को बिल जाएगी तब हम सिग्मा इंजिनरी को सिग्मा टू एज्यूम नहीं कर सकते हैं तो यह कुछ बेसिक्स आजम्शन से जो में हुआ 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 है झाल झाल